अन्य परिणामों के अनुसार विद्युद्धारा चुम्बकी ये परिणाम भी दिखाते हैं इन्ही परिणामों को विद्युद्धारा पासवारे चुम्बकी ये परिणाम विद्युद्धार के कारण दिखाई देता है और स्टेंड ने क्या खोजा ये जानने के लिए एक कृती करेंगे असली होका यंत्र ये दिशादर्शक यंत्र के अलावा हम रोज की वस्तूं से बनाया हुआ चुम्बकी ये दिशादर्शक इस्तमाल करते हैं एक डबल एक दशमलव पांच वोल्ड की बैटरी ले लीजिए दिखावे के अनुसार विद्युद परिपत में जोड़ दीजिए सुई का दिशादर्शक तामबे के मोटी सी तार के पास रखी है जब परिपत पूर्ण होता है तब विद्युद धारा तामबे की तार से प्रवाइत होती है इसलिए उसके इर्दगिर्द चुम्बकी ये क्शेतर की निर्मिती होती है ये क्शेतर दिशादर्शक के चुम्बक सुची की सुई को हिलाता है विद्युद्धारा की दिशा बदलने पर सोई विप्रीत दिशा में घूमती है इस कृती से हमें ये समझ में आएगा कि विद्युद्धारा से चुम्बक की एक शेतर निर्मान होता है इस तत्व पर आधारित कुछ कुर्तियां करेंगे विद्यु चुम्बक विद्यु धारा के उपयोग से बनाया हुआ चुम्बक होता है विद्यु धारा शुरू या बंद कर सकते हैं वैसे ही विद्यु चुम्बक का होता है विद्युधारा की तीवरता कम ज्यादा करके विद्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध्युध जिसमें चुम्बकी एक्षेत्र विद्युद्धारा के कारण उत्पन होता है। विद्युद्धारा बंद करने पर चुम्बकी एक्षेत्र नष्ट हो जाता है। साधारन तया तार का कुंडल बनाकर विद्युद्धार बनाये जाता है। इस तार में विद्युद्धार छोड़ने से चुम्बकी अक्षेत्र बनता है, जो कुंडल के बीच के रिक्तस्थान में केंद्रित होता है। विद्युत्चुम्बक के चुम्बक की एक्षेत्र को अबादित रखने के लिए अखंड विद्युत्धारा की आवश्चकता होती है। जब कुंडल से विद्युत्धारा बहती है तब तार के इर्दगिर्द चुम्बक की एक्षेत्र बन जाता है। ऐसी कलपना कीजिए, स्लाइडर की मदद से आप विद्युत दबाव कम ज्यादा कर सकते हैं, विद्युत धारा की दिशा भी बदल सकते हैं, विद्युत दबाव बहने पर विद्युत प्रवाहब बढ़ता है और विद्युत क्षेत्र ज्यादा बलवान होता है, दुरूव सिलाई मशीन में इस्तमाल की जाने वाली बॉबिन को तार लपेटने के लिए इस्तमाल की है 35 गेज तामवे की तार विद्ध जनितर में इस्तमाल करते हैं वैसे यहां इस्तमाल की है यह अटेरन आप सिलाई मशीन की मरम्मत की दुकान से आप पा सकते हैं लपेटने से लगबग 900 कुंडल बनाए हुए हैं तार के दोनों छोर की परते निकालने के लिए खरखरीत कागज अर्थाथ सैंड पेपर का इस्तमाल किया जाता है इसलिए बैटरी की दोनों छोर को जोड़कर परिपत पूर्ण किये जाने पर तार से विद्युद धारा प्रभावित होगी धातों की आलपीन और मोटी तथा खुली तामबे की तार परिपत बनाने के काम आएगी तार का ये भाग विद्युद टैप या बटं का काम करती है नौ वोल्ट बैक्टरी का उप्योग विद्युद उर्जा के तौर पर किया है तामबे के छोटे कुंतल परिपत बन्द ये चालू रखने के लिए काम आते है परिपत पूर्ण होने पर प्लैस्टिक की इर्दगेर की तार से विद्युद धरा प्रवाईत होती है इसलिए उसका चुम्बक बनकर नीचे लगाय हुई लोहें की कील आकरशित करती है उत्ताई हुई कील जब सबसे दूर की छोड तक जाती है और तामबे की कुंतल को चुम्बक बजाता है परिपत खंडित होने पर तामबे के कुंतल का चुम्बक बजाता है और कील नीचे गिर जाती है ये चक्र निरंतर चलता रहता है ये अगर किसी बड़ी सी धातों की पीटी पर रख दे तो घर की बिजली की घंटी जैसी श्रवनी आवाज आती है गर में ऐसा प्रयोग करके देखें पेटी के आकार प्रकार बदल कर देखें बैटरी की शक्ती बदल कर देखें इन यंत्रों का उपयोग बड़ी योजनाएं और लोहे की बड़ी वस्तुईं उठाने रखने के लिए किया जाता है प्रमुखतया पुनर्प्रक्रिया अर्थात रिसाइक्लिंग प्लांट और भंगार याड में इस्तमाल होता है बिजनी की क्रेंस विद्युधारा से निर्मान होने वाली चुम्बकी अक्षेत्र का उपयोग कर गे काम करती है विद्युधारा तो जब चाहे चालू बन कर सकते हैं लोहे के नट और वुशर इस्तमाल करके अटेरन जैसा ठाचा बनाएं साधार अंतया 34 गेज के तामबे के तार के 500 कुंडल उसके इर्द गिर्द करके गाड़ी नुमा रचना की है चार डबल ए बैटरियां एक सेरे जोड से जोड कर 6 वोल बिजली मिलेगी ऐसी लगाए तो परिपत पूर्ण होने पर नट और वोशर की जोड विद्युचुम्ब की अबनती है विद्युचुम्ब के तत्व पर आधारित ऐसी क्रेन बनाने का प्रयास करें आप तार के पुंडल बढ़ा सकते हैं और ज्यादा शक्ति के विद्युचुम्ब क बना सकते हैं कि अबना शक्ति के विद्युचुम्ब के विद्युचुम्ब के विद्युचुम्ब